Friends, this is RAHUL MUNSHI और स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI में। और आज हम लोग अपने इस वीडियो में BFM का जो MODULE A है उसके, उसको आगे ले चलेंगे। हम लोग देखते हैं आज का हमारा टॉपिक्स क्या है जिसको हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। आज का हमारा टॉपिक है मेनली जो इन्वॉल्व है वो रिस्क के ऊपर में है, risk in banking business. Banking business में रिस्क, देखिए रिस्क हर, हर एक चीज में रिस्क होता है। जब बैंकिंग बिजनेस का रिस्क होता है तो वो रिस्क थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो देखिए अभी रिस्क का मतलब क्या होता है कि जिस, जिस भी चीज को समय के हिसाब से होना है, अपने प्रोसेस के हिसाब से होना है, वहां पर वो शायद नहीं हो पाएगा या शायद नहीं हुआ, वहां पर रिस्क इन्वॉल्व है। आप कुछ भी काम करते हो उसमें रिस्क इन्वॉल्व है। कुछ भी आपको किसी को पेमेंट करना है, शायद आपके पास पता नहीं पैसा आएगा या नहीं आएगा, वहां रिस्क इन्वॉल्व है। आपको किसी से, आपको किसी से पेमेंट कलेक्ट करना है, पता नहीं सामने वाले के पास पैसा आएगा नहीं आएगा, हो सकता नहीं आए। हो सकता है कि आप जिसको पैसा दिए हो उसके पास में काफी पैसा है, लेकिन वो पैसा उस समय इस फॉर्म में नहीं है कि वो आपको दे पाए। तो रिस्क बहुत तरह का रिस्क हो सकता है। कोई इंसान कहीं, अ, ड्राइविंग करके जा रहा है, उसके गाड़ी का एक्सीडेंट हो सकता है, उसमें रिस्क, रिस्क इन्वॉल्व है। कोई इंसान कभी खाना खा रहा है, खाना खाते हुए उसको कुछ हो गया, हार्ट अटैक आ गया या कुछ भी हो गया, वहां पर रिस्क इन्वॉल्व है। तो रिस्क बहुत, मतलब आपको लगभग सारे जगह में रिस्क इन्वॉल्व दिखेगा। रिस्क वही होता है जो कि प्रोसेस से होना है, लेकिन किसी कारणवश वो रुक जाता है काम, वहां पर रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है। ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं कि किस किस तरह का रिस्क इन्वॉल्व है बैंकिंग बिजनेस में। तो बैंकिंग बिजनेस में मेनली जो रिस्क इन्वॉल्व है, exchange risk, settlement risk, liquidity risk, country risk, sovereign risk, interest rate risk और Operational risk. इसके अलावा भी होता है, हम लोग मेनली इस पर ही कवर करेंगे क्योंकि इन सभी पॉइंट से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। रिस्क एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होता है CAIIB एग्जाम के लिए, इसलिए इन सभी रिस्क को बहुत ध्यान से पढ़िए क्योंकि इससे न्यूमेरिकल्स भी आपको पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं। पहला हमारा रिस्क है EXCHANGE RISK. अभी EXCHANGE का मतलब क्या होता है? किसी से कोई सामान लेना, एवज में उसको कोई सामान देना, इसी को हम लोग EXCHANGE बोलते हैं। मतलब अपने को किसी से कुछ लेना है और बदले में कुछ देना है। तो जब हम लोग बैंकिंग का बात करते हैं तो बैंक में नॉर्मली क्या होता है, या तो पैसा जमा होता है या पैसा दिया जाता है। तो पैसा लेना और पैसा देना यही होता है EXCHANGE। अगर हम लोग बैंकिंग के टर्म में बात करते हैं तो EXCHANGE RISK भी इसी से इन्वॉल्व है। Foreign exchange exposure can be classified into three types. अभी देखिए फॉरेन EXCHANGE जो होता है, जब फॉरेन EXCHANGE का हम लोग बात कर रहे हैं तो फॉरेन EXCHANGE का जो एक्सपोजर होता है मेनली जिस टाइप का जो होता है ना कि भाई, अ, ये, ये पार्ट मार्केट में है जिसका एक्सपोजर हो रखा है, तो ये फॉरेन EXCHANGE का जो एक्सपोजर होता है उसको मेनली थ्री टाइप्स में क्लासिफाइड किया गया है। कौन कौन सा टाइप है, किस किस टाइप का हो सकता है वो एक्सपोजर। पहला एक्सपोजर क्या है, TRANSACTION EXPOSURE। ट्रांजैक्शन का मतलब कि कोई ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हो रहा है, मतलब आप किसी को पैसा दे रहे हो, ठीक है, या कहीं से पैसा आपके पास आ रहा है, एक ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हुआ, तो इसको बोलते हैं TRANSACTION EXPOSURE। इसमें क्या है, may be raised because of undertaking a business operation in foreign currency.
क्योंकि आपने फॉरेन करेंसी में एक ऑपरेशन हेल्ड किया है, एक business operation, comparing value in home currency, आप अपना, आप अपने हिसाब से एक, एक एस्टिमेट ले रहे हो कि आपके होम करेंसी के हिसाब से ये रुपया होना चाहिए, और वो क्या है, वो आप एक फॉरेन करेंसी को साथ में लेकर के चल रहे हो क्योंकि आपका बिजनेस ऑपरेशन फॉरेन में है। तो वो, ये, ये जो आपका जो डिफरेंसेस क्रिएट हो जा रहा है, ये डिफरेंसेस कहीं ना कहीं आपको ट्रांजैक्शन एक्सपोजर की तरफ ले जाता है। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर हर एक ट्रांजैक्शन के साथ में हो सकता है, जहां पर भी ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व हो रहा है, rupee to dollar, dollar to rupee, rupee to yen, yen to dollar, कहीं पर भी ट्रांजैक्शन एक्सपोजर हो सकता है। ये सिंपल सा कंसेप्ट को समझिए, may be raised because of undertaking a business operation. एक बिजनेस ऑपरेशन को फॉरेन करेंसी में कहा गया, किया गया है, और जब हम लोग उसको कंपेयर करते हैं हमारे होम करेंसी से, तब ये ट्रांजैक्शन एक्सपोजर होता है। ठीक है, दूसरा एक्सपोजर क्या होता है? दूसरा होता है TRANSLATION EXPOSURE। ये पॉइंट एग्जाम में पूछे जाते हैं कि TRANSLATION EXPOSURE एक्चुअली होता क्या है। देखिए TRANSLATION EXPOSURE क्या होता है, अराइजेस when a firm या फिर कंपनी जो भी है revalue their assets and liabilities. जो कंपनीज होते हैं ना, वो लोग कभी-कभी अपना जितने भी उनके एसेट्स और जो लाइबिलिटीज होते हैं, होप की एसेट्स और लाइबिलिटीज आपको पता है, जब भी हम लोग बैलेंस शीट, अ, बनाते हैं किसी कंपनी का तो उसके लेफ्ट हैंड साइड में हम लोग लाइबिलिटीज को रखते हैं और राइट हैंड साइड में उसको एसेट्स को रखते हैं। और जब भी उसको कैलकुलेशन करते हैं तो देखते हैं कि assets is equal to liabilities और liabilities is equal to assets आता है हमारा फाइनल। ठीक है, इसके बारे में भी हम लोग हमारे आने वाले जो दूसरा मॉड्यूल हम लोग उसमें कवर करेंगे एसेट्स और लाइबिलिटीज को। अभी हम लोग इस पार्ट को देख रहे हैं कि TRANSLATION EXPOSURE एक्चुअली क्या है। तो कभी-कभी कंपनियां क्या करती है ना, वो अपने टोटल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को रीवैल्यू करती है just to check their status कि अभी वो उनका मार्केट में क्या वैल्यू है। तो उसके लिए जब भी वो रीवैल्यू करती है अपने एसेट्स और लाइबिलिटीज को, तो उस टाइम पर एक TRANSLATION EXPOSURE अराइज होता है। या फिर कभी-कभी क्या होता है, maybe because of conversion of receivables and payables in home currency. अभी क्या है कि वो जो भी ट्रांजैक्शंस कर रहे थे वो किसी फॉरेन करेंसी में कर रहे थे, लेकिन उनका जो भी रिसीवेबल्स और पेबल्स है, जो भी उनको आना है या जो भी उनको पेमेंट करना है, उसको वो कन्वर्ट कर लेते हैं अपने होम करेंसी में। अगर पहले वो डॉलर में कर रहे थे, डॉलर से कन्वर्ट करके वो सॉरी, अ, रूपी में कर रहे थे, या फिर अगर वो डॉलर में कर रहे थे, सपोज कीजिए वो डॉलर में कर रहे थे, डॉ-, डॉलर से कन्वर्ट करके वो रूपी में कर लिए, तो ये जो कन्वर्सन होता है ना, इस कन्वर्सन के दौरान में इसका वैल्यू पूरा चेंज हो जाता है। तो ये जो वैल्यू चेंज होता है तो कहीं ना कहीं रिस्क इन्वॉल्व है, इसी रिस्क को बोलते हैं TRANSLATION EXPOSURE। आप समझिए, ये एग्जाम में पूछा जाता है ये पॉइंट, TRANSLATION EXPOSURE या trans-, TRANSLATION EXPOSURE risk क्या है। तो ये या तो उस समय अराइज होता है जिस समय कंपनी अपना पूरे के पूरे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को रीवैल्यू करती है, या फिर उस समय अराइज होता है जब कभी कोई कंपनी है जो डॉ-, डॉलर में अपना काम कर रही है मतलब फॉरेन करेंसी के साथ में अपना काम कर रही है और उसको कन्वर्ट कर देती है अपने होम करेंसी में। अगर होम करेंसी रुपया तो रुपया में पूरा का पूरा जो भी रिसीवेबल्स है, जो भी इनके पास में आना है या जो भी इनको पेमेंट करना है, उसको कन्वर्ट कर देती है। तो यहां पर एक रिस्क इन्वॉल्व होता है, इसी रिस्क को बोलते हैं TRANSLATION EXPOSURE। ये रिस्क होता है, ठीक है। तो हमने देखा ट्रांस, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और हमने देखा ट्रांसले, TRANSLATION EXPOSURE, ठीक है। इसके बाद में एक आता है ऑपरेटिंग रिस्क। ऑपरेटिंग रिस्क भी मतलब, जिस तरह से ट्रांजैक्शन एक्सपोजर जो है, <clears throat> सॉरी, जिस तरह से TRANSACTION EXPOSURE एक कॉमन सा फैक्टर है, मतलब कहीं पर भी आपको दिख सकता है, उसी तरह से एक ऑपरेटिंग एक्सपोजर भी एक कॉमन सा फैक्टर है। ये भी ऑपरेटिंग एक्सपोजर रिस्क आपको कहीं पर भी दिख सकता है। May happen due to external failure like market, अगर कहीं मार्केट फेल हो गया या इकोनॉमी में थोड़ा सा फेलियर हो गया या रिडक्शन इन प्राइसेस, आपको प्राइसेस में, अ, कुछ, अ, घटता हुआ दिखा, या फिर हो सकता है कि इंपोर्ट ड्यूटी में आपको कुछ चेंजेस दिख गया, या फिर किसी कंट्री के साथ में ट्रेड टैरिफ्स में कुछ चेंजेस दिख गया, ये हो सकता है, ये काफी कॉमन है। तो इन सभी केसेस में आपको ऑपरेटिंग एक्सपोजर होता है, ठीक है। तो ये हमने देखा तीन एक चीज, जो EXCHANGE RISK है उसके अंदर में मेनली तीन टाइप के एक्सपोजर्स हैं। TRANSACTION EXPOSURE RISK, ये, ये हमने देखा कि ये किसी भी ट्रांजैक्शन के साथ में हो सकता है। जब कभी भी कोई बिजनेस एक फॉरेन करेंसी के साथ में डील करता है या बिजनेस करता है, कंपेयरिंग वैल्यू, और वो वैल्यू को कंपेयर करता है अपने होम करेंसी से, मतलब कि वो डील कर रहा है डॉलर में और वो उसका वैल्यू को कंपेयर कर रहा है रुपी में कि भाई अपने को इतना चाहिए तब अपना ये लाइबिलिटीज है इसको देना पड़ेगा, बैंक को इतना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, जिनसे अपने लिया हुआ है फैमिली मेंबर्स उनको इतना देना पड़ेगा। तो ये जब भी कभी कंपेयर होता है उसको डीलिंग किया जाता है फॉरेन करेंसी में, यहां पर TRANSACTION EXPOSURE होता है जो हमने देखा। उसके बाद ट्रांसलेशन, TRANSLATION EXPOSURE हमने देखा। TRANSLATION EXPOSURE में या तो वो कंपनी जो भी है वो कंपनी अपना टोटल एसेट्स और लाइबिलिटीज को रीवैल्यू करती है टाइम टू टाइम। जब भी वो रीवैल्यू करेगी रिस्क अराइज होगा, क्योंकि उसका जो भी वैल्यू है, जो भी कैपिटल का वैल्यू है, जो भी एसेट्स का वैल्यू, जो भी लाइबिलिटीज का वैल्यू, उसमें चेंजेस आना है, स्वाभाविक है। तो वो जो चेंजेस आ रहा है वहां पर एक रिस्क इन्वॉल्व हो रहा है, उसी को TRANSLATION EXPOSURE बोलते हैं। या फिर कोई ऐसी कर, कोई ऐसी कंपनी है जो कि किसी फॉरेन करेंसी के साथ में अपना सारा डीलिंग कर रही है, सारा बिजनेस कर रही है, और वो फाइनली क्या करती है, अपने सारे रिसीवेबल्स और पेबल्स को, जो भी इनको रिसीविंग्स आने या जो भी इनको पेमेंट्स करने उसको कन्वर्ट कर देती है अपने होम करेंसी के में। तो जब भी ये कन्वर्सन होता है वहां पर एक रिस्क इन्वॉल्व होता है, उसको TRANSLATION EXPOSURE कहते हैं। तीसरा हमने देखा कि ऑपरेटिंग एक्सपोजर होता है, ये किसी भी दौरान हो सकता है, या तो इंपोर्ट ड्यूटी में कुछ ऊपर नीचे हो गया किसी दूसरे कंट्री के साथ में जिसके साथ में अपने डील करते हैं, या कोई किसी प्राइस में रिडक्शन हो गया, चेंजेस आ गया, उस कंट्री के इकोनॉमी में कुछ चेंजेस आ गया, तो इसको ऑपरेटिंग एक्सपोजर कहते हैं। तो मेनली हमने EXCHANGE RISK में ये तीन पार्ट को देखे, ठीक है। अब हम लोग हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है SETTLEMENT RISK, काफी इंपॉर्टेंट है ये BFM के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट। तो SETTLEMENT RISK को बहुत, बहुत ध्यान से समझिए। SETTLEMENT एंड रीसेटलमेंट, ये दो वर्ड यहां पे इन्वॉल्व, ठीक है। पहले हम लोग देखते हैं कि SETTLEMENT RISK क्या होता है। SETTLEMENT का मतलब क्या होता है, मतलब किसी चीज को सेटल करना। जैसे होता है ना कि भाई कोई इंसान है जो यहां से कहीं बाहर गया है जॉब करने के लिए या पढ़ाई करने के लिए, तो हम लोग नहीं पूछते कि भाई आप वहां सेटल कर गए हो सही से, मतलब कि वहां जा करके वो सही से सेटल कर गया, मतलब वो अपना एक अस्थायी जगह बना लिया वहां पर और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, कुछ गड़बड़ी नहीं है वहां पर। तो SETTLEMENT RISK यहीं पे बोलते हैं, मतलब कि कहीं, कोई, कहीं पर कोई रिस्क राइज होता है कुछ SETTLEMENT होने के बाद। और ये जो प्री सॉरी ये मैंने यहाँ पर रीसेटलमेंट लिखा है, एक्चुअली ये प्री SETTLEMENT होगा, तो यहाँ पर इसको तो SETTLEMENT पढ़िए और ये जो है ये एक्चुअली प्री SETTLEMENT है, ठीक है। तो प्री SETTLEMENT रिस्क, तो प्री SETTLEMENT रिस्क मतलब कि SETTLEMENT होने से पहले जो रिस्क अराइज होते हैं। अभी इन दोनों के बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए क्या होता है SETTLEMENT रिस्क, क्या होता है। Foreign transactions are transacted between the market participants. दो पार्टिसिपेंट्स हैं, मान लीजिए एक तरफ इंडिया है जिसका रुपी में चल रहा है, दूसरा तरफ डॉलर है यूएस, वहाँ से चल रहा है, ट्रांजैक्शन चल रहा है over the counter without intervention of any clearing house. अभी देखिए जब भी हम लोग कोई फॉरेन ट्रांजैक्शन करते हैं, अभी हम लोग जब इंडिया में कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन, आप इंडिया में सपोज कीजिए आप इंडिया में कोलकाता में हैं और मुंबई में है, आपको एक पार्टी को पेमेंट करना, आप चेक के थ्रू उसको पेमेंट कर रहे हो, ठीक है। आप क्या करोगे, चेक इशू करोगे और ये ये चला जाएगा वहाँ के क्लियरिंग हाउस में, कोलकाता के क्लियरिंग हाउस में, वहाँ पर सारा उसका ट्रांजैक्शन प्रोसेस सब कुछ चेक होगा और फाइनली वो पेमेंट चला जाएगा मुंबई को उस बेनिफिशियरी को। तो यहाँ पर एक क्लियरिंग हाउस इन्वॉल्व है, मतलब कि जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं वो इसके देख रेख में हो रहे हैं, कहीं पर कुछ गड़बड़ होने से ये उसको हाईलाइट करेगा, कुछ कोई कोई फैक्टर है जहाँ पर उसको चेक किया जा रहा है, चेकिंग फैक्टर है यहाँ पर। लेकिन फॉरेन ट्रांजैक्शन के केस में क्या होता है कि कोई कोई ऐसा चेकिंग फैक्टर नहीं है। आप जिस आप जिस बंदे को पेमेंट दे रहे हो, आप इंडिया में बैठे हुए हो, ठीक है, आप इंडिया में बैठे हुए हो, आप जिस बंदे को पेमेंट दे रहे हो यूएस में, तो आप इस बंदे को नहीं जान रहे हो। हो सकता है कि आप इसको पेमेंट देने के बाद में अपना अपना बात से मुकर जाइए, हो सकता है कि ये कुछ और बहाना कर दे, हो सकता है जानबूझ के, या हो सकता है कि ये मतलब इस, मतलब इसको नहीं पता था लेकिन फिर भी कुछ गलती हो गई जिसकी वजह से वो पेमेंट या फिर जो आप, आप लोग दोनों के बीच में जो मिलना था वो सामान मिला नहीं आपको। तो यहाँ पे एक रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है क्योंकि आप एक दूसरे को देख नहीं रहे हो, ठीक है। यही बता रहा है, In absence of such clearing house, each forex market participants has to make and receive payment on the individual basis. ये इंडिविजुअल बेसिस पे सारा कर रहा है। जो बंदा यहाँ पर इंडिया में है वो डॉलर यूएसए को उसको जब पेमेंट कर रहा है तो ये इंडिविजुअल बेसिस पे कर रहा है। यहाँ पर बीच में कोई भी आपका क्लियरिंग हाउस इन्वॉल्व नहीं है। जिस तरह से हम लोग इंडिया में देखते हैं कि क्लियरिंग हाउस हमारे डोमेस्टिक मार्केट में इन्वॉल्व रहता है, तो यहाँ पर यही इसी चीज को ये बता रहा है कि thus the risk of failure of counter party. अभी क्या है कि ये काउंटर पार्टी फेल हो सकता है अपना लाइफ, अपना जो भी इसका लाइबिलिटी इसको फुलफिल करने में, हो सकता है ये जानबूझ के करे या हो सकता है कि मतलब अनजाने में हो जाए इससे, इसको नहीं पता था कि ऐसा कुछ, कुछ प्रॉब्लम वहाँ पर यूएस में होने वाला है, लेकिन हो तो गया। अभी होने के कारण इसको वो चीज नहीं मिलने जा रहा है, तो यहाँ लॉस है, यहाँ पर रिस्क है। इसी SETTLEMENT को बोलते हैं SETTLEMENT, इसी रिस्क को बोलते हैं SETTLEMENT रिस्क, ठीक है। तो यही बता रहा है कि whether it is a bank और a customer to meet obligation of the other party at the maturity of the contract. तो जब वो अपना जो भी उसका ऑब्लिगेशन रहता है उसको फुलफिल नहीं कर पा रहा है, तो वहाँ पर जो रिस्क अराइज होता है उसको बोलते हैं SETTLEMENT रिस्क। इसी से रिलेटेड एक एग्जांपल मैंने आपको यहाँ पर दिया है जिसको बोलते हैं HerstattRisk. ये काफी फेमस है, एग्जाम में कई एक बार पूछे जाते हैं। इसको बहुत ध्यान से समझिए कि एक्चुअली HerstattRisk होता क्या है। देखिए HerstattRisk क्या है ना, risk of failure of the counter party during the course of SETTLEMENT. जैसे मैंने आपको बताया कि SETTLEMENT मतलब कि कुछ कोई एक सपोज कीजिए कि इंडिया से एसबीआई ने पेमेंट किया यहां पर बैंक ऑफ अमेरिका को, ठीक है, TSETTLEMENT होना है, दोनों के बीच में फॉरेक्स का ट्रांजैक्शन हो रहा है। अभी क्या है कि इंडिया ने जो पेमेंट कर दिया वो तो कर दिया, अभी यहां से जिस पार्टी को पेमेंट भेजना था वो भेजा ही नहीं, इसने अपना पेमेंट को भेजा ही नहीं। <coughs> TSETTLEMENT ड्यू टू, अभी क्या है कि किसी कारण से नहीं भेज पाया, इसके साथ में कुछ प्रॉब्लम हो गया, और यहां से तो इंडिया ने भेज दिया लेकिन यहां से भेज नहीं पाया, क्यों? और ये प्लस क्या है कि अगर टाइम जोन के बारे में आप लोगों को पता होगा तो टाइम जोन इसका, इंडिया का हमारा टाइम जोन डिफरेंट है, यूएसए का टाइम, टाइम जोन डिफरेंट है, तो लगभग हर एक कंट्री में आपको डिफरेंट टाइम जोन देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी टाइम जोन के हिसाब से पहले ये सारा ट्रांजैक्शन कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम आया है। तो ये HerstattRisk का केस में क्या हुआ, HerstattRisk एक जगह है जर्मनी में, यहां पर क्या हुआ कि ये जो ये जर्मन का जो बैंक था, सडनली क्या हुआ कि ये अपना कुछ इसके ऊपर में कुछ लाइबिलिटीज थी जिसको ये फुलफिल नहीं कर पाया, और वहां का जो, जो मेन बैंक है, जर्मनी का जो मेन बैंक है, जैसे हमारा आरबीआई है वैसे वहां का जो मेन बैंक है उसने वहां के उस बैंक को दिवालिया घोषित कर दिया, ठीक है, वो उसका सारा ऑपरेशंस को क्लोज कर दिया गया। उस टाइम पे वहां पर जर्मनी में जो टाइम चल रहा था वो 4:30 पीएम हो रहा था, शाम को 4:30 बज रहा था वहां पर। और न्यूयॉर्क टाइमिंग के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो मॉर्निंग का 10:30 एएम हो रहा था। अभी क्या है कि ये इंफॉर्मेशन यहां तक नहीं पहुंचा है कि इस, इस बैंक के ऊपर में जो वहां का जर्मन का जो, जर्मनी का जो आरबीआई वहां का जो है रिजर्व बैंक जर्मनी का, उसने इस, इसको दिवालिया घोषित करके इसके ऊपर में बैंक्रप्सी करके इसके ऊपर में सारा ऑपरेशन इसका रोक दिया। अभी क्या है कि इस दौरान में यहां का जो बैंक है, यूएसए का जो बैंक है, न्यूयॉर्क का बैंक, उसने उसको कुछ पेमेंट किया, उसको उसने कुछ पेमेंट कर दिया ये सोच करके कि ये इस पेमेंट के अगेंस्ट में जो इसको रिसीविंग मिलना है वो शाम तक तो आ ही जाएगा, क्योंकि इस, ये, ये जो बैंक है जर्मनी का जो बैंक है इसका नोस्ट्रो अकाउंट यहां पर मेंटेन होगा। मैंने आपको नोस्ट्रो और वोस्ट्रो बताया है। नोस्ट्रो अकाउंट वो होता है कि जो हमारा बैंक दूसरे के पास में, वोस्ट्रो होता है जो दूसरे का अकाउंट हमारे पास में है। तो जर्मनी का जो अकाउंट है जो, अ, बैंक ऑफ अमेरिका के पास में मेंटेन था, उसको ये जर्मन का बैंक के लिए ये नोस्ट्रो अकाउंट हो गया। तो यहां पर न्यूयॉर्क वाले एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनको पैसा मिलने जा रहा है, लेकिन एक्चुअली में तो उनको पैसा मिलेगा नहीं, क्योंकि यहां जर्मनी के बैंक ने जो उसका रिजर्व बैंक है जर्मनी का, वो उसके पूरे ट्रांजेक्शन्स पे होल्ड लगा दिया, उसको बैंक्रप्सी कर, बैंक्रप्सी कर दिया उसको। तो इसके वजह से एक बहुत ही बड़ा, अ, प्रॉब्लम अराइज हुआ जिसका, जिसका नाम दिया गया HerstattRisk, ठीक है। ये क्यों हुआ? क्योंकि due to difference in time zone, यहां पर यूएसए का टाइम जोन अलग है और यहां पर जो जर्मन है उसका टाइम जोन अलग है। ये अपने हिसाब से 4:30 बजे इसको सारा का सारा ट्रांजैक्शन रोक दिया गया, लेकिन उस समय जो न्यूयॉर्क का टाइम, टाइमिंग था वो सुबह का 10:30 बज रहा था, जब उसका काम करने का टाइम शुरू हो रहा था। जर्मनी का खत्म हो चुका है बैंकिंग का उस टाइम पे। तो इसके वजह से ये बहुत बड़ा रिस्क अराइज हुआ था due to difference in time zone, इसको याद रखिएगा। तो इसी को बोलते हैं HerstattRisk, ठीक है। ये था TSETTLEMENT में। <clears throat> अभी हम लोग आते हैं प्री TSETTLEMENT में। प्री TSETTLEMENT में क्या होता है, TSETTLEMENT हुआ नहीं है लेकिन उसके पहले ही कुछ रिस्क अराइज हो गया। ये कैसे हो सकता है? This is the risk of failure of the counter party due to bankruptcy.
मतलब कि वो उस, उसको नहीं पता था, लेकिन किसी कारण से उसको बैंकरप्ट कर दिया गया, या फिर closure of any other reasons, कुछ दूसरे रीजन के कारण उसका बैंकिंग बिजनेस को क्लोज कर दिया गया। Before maturity of the contract, अभी कॉन्ट्रैक्ट मैच्योर नहीं किया है। पहले के केस में, हर्स्टेट के केस में हमने क्या देखा कि सारा कॉन्ट्रैक्ट मैच्योर हो चुका है, अब ये अब इसको पेमेंट करना है, लेकिन इसी टाइम पे ये फेल कर गया। लेकिन इसके केस में हमने क्या देखा कि मैच्योरिटी होने से पहले, जो मैच्योरिटी उस कॉन्ट्रैक्ट का होना है, before maturity of the contract thereby compelling the bank to cover the contract at the ongoing market rate. उस केस में क्या होता है कि भाई अभी ये बैंक तो इस पर प्रेशर बनाएगा कि आपको जो पेमेंट करना था आप करो, क्योंकि आप बैंकरप्ट हुए हो या आपका बिजनेस क्लोज हुआ, जो भी हुआ है, हमने तो अपना सारा सब कुछ कर दिया है। तो इसी को बोलते हैं प्री STUDY SETTLEMENT RISK। मतलब कि वो STUDY SETTLEMENT होने से पहले जो रिस्क अराइज हो जाता है, ड्यू टू बैंक्रप्सी हो सकता है, due to closure of business हो सकता है, या कोई भी एक्स वाई जेड रीजन के वजह से हो सकता है, वो उस टाइम पे होगा जिस टाइम पे उस कॉन्ट्रैक्ट का मैच्योरिटी नहीं हुआ है। ध्यान रखिएगा, जब मैच्योरिटी नहीं हुआ है उस कॉन्ट्रैक्ट का, उसके पहले जो रिस्क अराइज होता है उसको बोलते हैं प्री STUDY SETTLEMENT RISK, और मैच्योरिटी होने के बाद जो होता है उसको बोलते हैं STUDY SETTLEMENT RISK। तो ये हमने देखा STUDY SETTLEMENT RISK, pre STUDY SETTLEMENT RISK, और बीच में हमने ये भी देखा कि HerstattRisk क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट है due to difference in time zone, याद रखिएगा टाइम जोन, ये बड़े बड़े वर्ड में आप इसको याद रखिए, टाइम जोन, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है LIQUIDITY RISK। LIQUIDITY RISK, liquidity का मतलब क्या होता है, अगर आप कॉमर्स में जान रहे हैं तो लिक्विडिटी का मतलब कि वो चीज जो जित-, कितना जल्दी लिक्विड हो सकता है, लिक्विड इन द सेंस कि कितना जल्दी उसको कैश में बदला जा सकता है। अभी कैश, कैश ऑलरेडी लिक्विड है, आपको उसको चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। दूसरा, अगर कोई, मैं आपको अगर एग्जांपल देता हूं, सपोज कीजिए कि आपके पास में कोई ऐसा गुड्स है, कोई, कोई आपके पास में फिनिश्ड गुड्स है, आप इस स्टॉक में उसको अपने पास रखे हुए हैं, आप उसको मार्केट में लेके जाओगे तुरंत में वो चेंज हो जाएगा, तो वो भी एक तरह से जो लिक्विडिटी उसका अच्छा है। लेकिन आपके पास सपोज कीजिए कि कोई फर्नीचर है आपके ऑफिस का, आप उसको बेचना चाहोगे टाइम लगेगा, हो सकता है तुरंत में हो या हो सकता है तुरंत में ना हो सेलिंग हो, या आपके पास में कुछ ऐसा चीज है, या फिर सपोज कीजिए कि आपके पास में जो बैंक बैलेंस है, बैंक बैलेंस एक मतलब वो, वो हाईली लिक्विड है, आप तुरंत में जाएंगे वो कैश में कन्वर्ट हो जाएगा आपका बैंक बैलेंस, तो ये लिक्विडिटी उसी से रिलेटेड है, ठीक है। इसमें क्या होता है, it is the risk of inability of a bank to meet its funding requirement. अभी स-, अभी थोड़ा सा यहां पे ध्यान दीजिए, इसमें एक्चुअली होता क्या है। अभी बैंक का काम क्या होता है, बैंक का काम होता है पैसा लेना और पैसा देना, ठीक है। बैंक का काम होता है पैसा लेना और पैसा देना। पैसा लेने का मतलब क्या होता है कि पैसा लेने का मतलब वो डिपॉजिट्स ले रहा है, ठीक है, ये बैंक हो गया, एक तरफ वो डिपॉजिट ले रहा है, दूसरा तरफ क्या होता है, इसी डिपॉजिट के अगेंस्ट में वो लोन दे रहा है जिस पर वो इंटरेस्ट कमा रहा है और इस पर उसको इंटरेस्ट देना है। अभी अगर सपोज कीजिए कि ये यहां पर अपना किसी भी बैंक के पास में मान लीजिए हंड्रेड करोड़ है, ठीक है। अभी ये हंड्रेड करोड़ कहां से आया? ये हंड्रेड करोड़ आया इसको डिपॉजिट से। एक कोई कस्टमर है जिसने अपने अकाउंट में हंड्रेड करोड़ का डिपॉजिट किया, फिक्स डिपॉजिट किया है फाइव ईयर्स के लिए। अभी बैंक क्या सोच रहा है कि यार मेरे पास तो हंड्रेड करोड़ आ गया है, अभी मेरे को इससे बिजनेस करना है, मेरे को इससे कुछ इनकम कमाना है, तो ये इस हंड्रेड करोड़ को क्या करेगा, लोन दे देगा। और लोन के अगेंस्ट में जो इसको इंटरेस्ट आ रहा है, मान लीजिए लोन पे ये फिफ्टीन परसेंट चार्ज कर रहा है, डिपॉजिट पे फाइव परसेंट चार्ज कर रहा है, तो ये जो बीच का जो टेन परसेंट है ये बैंक का अर्निंग होता है, ठीक है। ये जस्ट मैं आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूं कि बीच का जो टेन परसेंट है ये बैंक का अर्निंग हो गया। तो अभी ये जो डिपॉजिट जिसने किया है, ये डिपॉजिट किया इसने फाइव ईयर्स के लिए इसने डिपॉजिट कर दिया है, और ये इसी बैंक ने इस ये हंड्रेड करोड़ को ये किसी और इंसान को दे दिया एज ए लोन। अभी क्या होता है कि दो साल के बाद में ही ये जो डिपॉजिटर है ये आता है, ये बैंक को बोलता है कि भाई मेरे हंड्रेड करोड़ आप मेरे को वापस कर दो, मुझे नहीं चाहिए, मतलब मुझे जरूरत है उस पैसे का। अब बैंक फंस गया क्योंकि बैंक ने ये हंड्रेड करोड़ इस, इस ऑलरेडी इस आदमी को लोन दे रखा है फाइव ईयर्स के लिए। अभी ये टू इयर्स के बाद में ही अगर ये अपना पैसा वापस मांग लेता तो बैंक तो लोन बीच में क्लोज नहीं कर सकता है, नहीं तो उसका अकाउंट एनपीए हो जाएगा। इस यही जो रिस्क होता है इसी को बोलते हैं लिक्विडिटी रिस्क। मतलब कि बैंक के पास में हर वक्त सफिशिएंट लिक्विड होना चाहिए ताकि जब भी कभी उसको कहीं ट्रांजैक्शन करना हो वो ट्रांजैक्शन इजीली कर पाए। ऐसा कोई सिनेरियो अगर खड़ा हो जाता है जहां पर उसको सडनली पेमेंट करना पड़ जाता है अपने डिपॉजिटर को, तो हो सकता है कि बैंक के पास में सफिशिएंट अमाउंट नहीं रहे, सफिशिएंट कैश नहीं रहे, तो वो बैंक के लिए बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। इसी को बोलते हैं लिक्विडिटी रिस्क, ठीक है। तो लिक्विडिटी रिस्क हमने देखा, it is a risk of inability of a bank, क्योंकि बैंक के पास में सफिशिएंट फंड था ही नहीं, सफिशिएंट लिक्विडिटी था ही नहीं, इसी के लिए वो पेमेंट नहीं कर पाया। मीट इट्स फंडिंग रिक्वायरमेंट और execute a transaction at a reasonable price और due to mismatch of outflow from the assets and liabilities. जो इनका एसेट्स और लायबिलिटीज होता है, बैंक एसेट्स और लायबिलिटीज क्या होता है, ये अगर बैंक है, इसने डिपॉजिट दिया, इसने लोन दिया, ठीक है, ये डिपॉजिट जो ये दे रहा है ये इसको वापस करना होगा बैंक को। ये जो डिपॉजिट बैंक के पास में है, ठीक है, बैंक को इसको वापस करना पड़ेगा विथ इंटरेस्ट। तो ये एक्चुअली में ये बैंक का है नहीं, ये तो बैंक के ऊपर लायबिलिटी है। और ये जो लोन है ये बैंक ने इसको दिया है, ठीक है, ये, ये बैंक को वापस आएगा, इसका मतलब प्लस इस पर बैंक इंटरेस्ट कमाएगा, इसका मतलब ये बैंक का एसेट है। तो बैंक का एसेट होता है जो बैंक जो लोन दे रहा है, बैंक का लायबिलिटी होता है वो डिपॉजिट जो बैंक के पास में जमा है, क्योंकि वो एक्चुअली बैंक का है ही नहीं, वो तो डिपॉजिटर्स का है, वो तो पैसा ले जाएगा प्लस इंटरेस्ट मिलेगा उस पर। बैंक का एक्चुअल पैसा वो है जो लोन का अमाउंट है, क्योंकि वो लोन वापस आएगा विथ इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये हमने देखा, ये due to mismatch in outflow from assets and liabilities, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट में है हमारा कंट्री रिस्क। अभी देखिए कंट्री रिस्क, जाहिर सी बात है जब हम लोग फॉरेन में फॉरेक्स में डील कर रहे हैं तो एक कंट्री दूसरे कंट्री के साथ में उसके करेंसीज में डील कर रहा है, तो दो कंट्री इन्वॉल्व है आपस में, वो दो कंट्री बोलिए या उसका या सॉवरेन बोलिए, जैसे India is a sovereign state, उसी तरह उसी तरह से, या उसको आप सॉवरेन रिस्क बोलिए या उसको कंट्री रिस्क बोलिए। It arises when a foreign country और अ काउंटर पार्टी, प्राइवेट भी हो सकता है सॉवरेन भी हो सकता है, अनविलिंग और unable to fulfil the obligation.
यहाँ पर इंडिया आ गया, यहाँ पर यूएस आ गया, दोनों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, कुछ पेमेंट करना है फॉरेन फॉरेक्स में। ये पार्टी जो है या तो प्राइवेट हो सकता है या तो उसका गवर्नमेंट का कोई कोई पार्टी हो सकता है। ये अपने मन मर्जी से या तो बोल रहा हम पेमेंट नहीं करेंगे, या तो इसके पास में कोई दूसरा प्रॉब्लम इसके कारण नहीं बोल रहा हम पेमेंट आपको कर ही नहीं पाएँगे। Unable to fulfil the obligation for reasons other than usual reason, मतलब कुछ ऐसा रीजन आ गया है जो एक्चुअली में मतलब यूजुअल रीजंस क्या हो सकता है, भाई हम नहीं देंगे, मेरे पास में ये प्रॉब्लम, मेरे पास वो मतलब ऐसा कुछ रीजन आया है जो अनयूजुअल है। जैसे जैसे कि मान लीजिए कि वहाँ पर उसको सडनली वहाँ के वहाँ के गवर्नमेंट ने उसके ऊपर रोक लगा दिया। कोई बैंक ऑफ अमेरिका है मान लीजिए, बैंक ऑफ अमेरिका का कोई पार्टी है, वो उस पार्टी के ऊपर में वहाँ का यूएसए का गवर्नमेंट उस इस, इस पार्टी के ऊपर में रोक लगा दिया कि आप अभी कोई भी तरह का ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हैं। बैंकरप्ट भले ही नहीं किया हो लेकिन होल्ड लगा दिया गया, तो उसके वजह से ये जो पार्टी इंडिया में है जिसने जिसको उसको पेमेंट करना था वो पेमेंट नहीं कर पाएगा। तो इसी को बोलते हैं कंट्री रिस्क, मतलब कि अनयूजुअल रीजन के कारण में जब एक पार्टी जो जिसका ऑब्लिगेशंस है कि उसको पेमेंट करना है लेकिन किसी अनयूजुअल रीजन के कारण में वो पेमेंट नहीं कर पाता है। When the borrower और the buyer of a good credit rating, मतलब देखिए वो बायर मतलब खराब नहीं है, वो जिसको पेमेंट करना है वो खराब नहीं है, उसका क्रेडिट रेटिंग अच्छा क्रेडिट रेटिंग है, and does not have any desire, उसका मतलब उसका ऐसा डिजायर भी नहीं है कि मेरे को जानबूझकर पेमेंट नहीं करना है, बट बाय लोकल लॉज और directives is forbidden by the government, मतलब उसको रोक लगा दिया गवर्नमेंट के द्वारा कि आप पेमेंट नहीं कर सकते, मतलब कि वहाँ पर जो उस, उस कंट्री का जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा रोक लगाया गया है कुछ अनयूजुअल रीजंस के कारण, वैसे रिस्क को बोलते हैं कंट्री रिस्क और सॉवरेन रिस्क। मतलब वहाँ पर उस इंसान को भी नहीं पता जिसको पेमेंट देना है कि मेरे ऊपर में कोई होल्ड लगने जा रहा है, लेकिन हो गया ऐसा, ऐसा हो सकता है, आगे भी हो सकता है, तो इसी रिस्क को बोलते हैं कंट्री रिस्क या फिर सॉवरेन रिस्क। ठीक है, हम लोग आते हैं इंटरेस्ट रेट रिस्क। अभी इंटरेस्ट रेट रिस्क में क्या होता है भाई, देखिए अपने को बैंक डिपॉजिट्स अपने पास लेता है, अगेंस्ट में उसको डिपॉजिटर्स को इंटरेस्ट देता है, साथ ही साथ उसका डिपॉजिट भी वापस करता है। वो जो डिपॉजिट का रेट ऑफ इंटरेस्ट रहता है, डिपॉजिट का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहता है वो कम रहेगा, मान लेते हैं फाइव परसेंट रहेगा। और जो लोन उसको देना है, वो लोन जो उसको दे रहा है, जो उसके पास वापस आएगा विथ इंटरेस्ट, वो मान लेते हैं वो टेन परसेंट पे दे रहा है। तो ये होता है रेट ऑफ इंटरेस्ट, जिसको बैंक लोन बड़ा सावधानी से अपना सारा कैलकुलेशन करता है, क्योंकि ये जो बीच में फाइव परसेंट का जो गेम रहता है, इसी में बैंक को अपना पूरा का पूरा अर्निंग करना है, कैपिटल्स को संभालते हुए चलना है, जितना भी रूल्स रेगुलेशन है, जितने भी आरबीआई के साइड से जो भी पाबंदियाँ लगी रहती है, सब इसी के, के अंदर में उन लोग को करना है। तो इंटरेस्ट रेट रिस्क इसी से इन्वॉल्व होता है, also known as gap risk, and it arises due to adverse movement of interest rate differentials. अभी मान लीजिए कि कोई एक लोन दिया गया है एक पार्टी के द्वारा, ठीक है, मान लीजिए कि किसी, अ, किसी कोई एक बैंक है जिसने एक पार्टी को लोन दे दिया है, ठीक है।
और ये लोन सही से चल रहा है, लेकिन सडनली क्या हुआ कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट उस समय इनिशियल पीरियड में दिया गया था वो टेन परसेंट है, अभी उसका रेट बढ़ाकर ट्वेल्व परसेंट कर दिया गया। तो ये जो टू परसेंट जो एक्स्ट्रा हो गया, ये तो किसी का ना किसी के ऊपर तो जाएगा ये टू परसेंट ना। तो ये टू परसेंट की वजह से हो सकता है कि ये पार्टी अपना जो इसको पेमेंट करना उसको करने में फुलफिल नहीं हो पा रहा हो, हो सकता है। तो इस यही रिस्क को बोलते हैं इंटरेस्ट रेट रिस्क, मतलब इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएट करने के वजह से जो रिस्क अराइज हो रहा है, टेन परसेंट फिर ट्वेल्व परसेंट पे आ गया। तो ये जो फ्लक्चुएट हो रहा है due to fluctuation in interest rate, there is a risk involve and this risk is called interest rate risk. ठीक है, अभी क्या है कि इंटरेस्ट रेट रिस्क को क्लासिफाई किया गया है कुछ एक तरह में। देखिए क्या है ये, जैसे इसको गैप और मिसमैच रिस्क भी बोलते हैं, इसको याद रखिएगा, ये पूछा जाता है एग्जाम में, ये आपको बोल देगा YIELD CURVE RISK ये किस रिस्क का पार्ट है, आ, आ चुका है इस ये क्वेश्चन एग्जाम में। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिए, GAP RISK और मिसमैच रिस्क ये इंटरेस्ट रेट रिस्क का पार्ट है, BASIS RISK इसी का पार्ट है, इंटरेस्ट रेट पोजीशन रिस्क और नाम से ही पता चल रहा है इंटरेस्ट रेट का, इंटरेस्ट रिस्क का पार्ट है, EMBEDDED OPTION RISK इसी का पार्ट है, YIELD CURVE RISK इसी का पार्ट है, री इन्वेस्टमेंट रिस्क इसी का है, प्राइस रिस्क भी इसी का पार्ट है। तो इंटरेस्ट रेट रिस्क जो है वो उसका ये सभी का सभी इसको क्लासिफाई किया गया। इन सभी नाम को याद रख लीजिए, ध्यान में दिमाग में बैठा लीजिए कि सभी इंटरेस्ट रेट रिस्क का क्लासिफिकेशन है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है, Operational RISK. सबसे ज्यादा कॉमन रिस्क जो कि कहीं पर भी इन्वॉल्व रहता है, Operational RISK. कोई इंसान काम कर रहा है, काम करने के दौरान मुझसे कुछ गलती हो गया, Operational RISK. वो कंप्यू-, सॉरी, वो कंप्यूटर में कुछ टाइप कर रहा है, टाइपिंग के दौरान में कुछ उससे गलती हो गया, Operational RISK. कुछ भी, कुछ उससे नेग्लिजेंस हो गया, आपके पास में सफिशिएंट मैन पावर नहीं है, सफिशिएंट स्टाफ नहीं है, कुछ गलती हो गया, Operational RISK. तो इन सभी रिस्क जो कि, अ, मतलब कि आप उसको समझ सकते हो कि बा-, बाहरी तरीके से जो रिस्क इन्वॉल्व हो रहा है, अब बहुत ही कॉमन है, वैसे रिस्क को Operational RISK बोलते हैं। डेफिशिएंसी इन इंफॉर्मेशन सिस्टम, हो सकता है कंप्यूटर में कुछ प्रॉब्लम, सडनली आपको पेमेंट करना है, सर्वर डाउन हो गया बैंक का, Operational RISK हो गया। ठीक है, इंटरनल कंट्रोल, ह्यूमन एरर, आपको पांच, पांच हजार रुपया किसी को ट्रांसफर करना, आपने पचास हजार ट्रांसफर कर दिया, पैंतालीस हजार आपने एक्स्ट्रा ट्रांसफर कर दिया, Operational RISK है उसमें। And other infrastructure problem which lead to unexpected losses, आपको नहीं पता था कि यहां पर लॉस होने जा रहा है। वही देखिए, पांच हजार करना था, पचास हजार कर दिया गलती से, अनएक्सपेक्टेड लॉस हुआ, लेकिन Operational RISK अंदर में आया। अभी क्या है कि बेसल टू एंड लेटली बेसल थ्री, मतलब बेसल टू और बेसल थ्री अब स्टिपुलेटेड, इसके लिए इस Operational RISK के लिए बेसल टू और बेसल थ्री ने एक, एक capital to risk weighted assets ratio, C R A R इसको बोलते हैं। ये एक्चुअली इसका मेन जो होता है वो कैपिटल एडुकेशन रेशियो होता है, सी ए आर। ये बेसल टू और बेसल थ्री एक्चुअली ये Operational RISK के लिए इस, इसको, इस, इसको लेकर के आया, capital to risk weighted assets ratio. इसका मतलब कि अभी देखिए, अभी क्या है ना कि कैपिटल का मतलब कि वो बैंक का जो भी कैपिटल है, मतलब वो जो बैंक है उसका अपना जो भी पैसा है, ओन, ठीक है, ये उसका कैपिटल हो जाता है। उसके अलावा बाहर से उसका जो भी शेयर्स है या जहीं कहीं से भी वो लेनदार देनदार से लिया, वो अलग बात है। तो ये, ये देखा जाता है इस, अ, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो में कि जो टोटल कैपिटल है, टोटल जो उसका कैपिटल है वो सफिशिएंट है कि नहीं। अगर कोई भी लॉस आ जाता है बैंक में, किसी तरह का भी कोई लॉस आ जाता है, टेम्पररी हो, शॉर्ट टर्म लॉस हो, तो ये, ये कैपिटल उतना सफिशिएंट है कि नहीं उस बैंक के पास में इस लॉस को बियर करने के लिए। तो ये एक्चुअली कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का मतलब यही होता है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, एडिक्वेसी का मतलब एडिक्वेट, मतलब कैपिटल एडिक्वेट रेशियो, इसका मतलब कि एडिक्वेट कैपिटल बैंक के पास में है या नहीं किसी तरह का लॉस को बियर करने के लिए। यही होता है capital to risk weighted asset. अभी बहुत सारा एसेट्स जो होता है ना, उस पर रिस्क का वेट अलग-अलग होता है, तो वहां पर भी क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है total capital, total capital by, uh, risk weighted asset, ये इसका फॉर्मूला हो गया। तो ये कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो हमने देखा जो एक्चुअली में बेसल 2 और बेसल 3 ने इसको लेकर के आया था, स्पेशली Operational RISK से ये रिलेटेड था, इसको ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। For managing operational risk, negligence, अभी किसी तरह का कोई नेग्लिजेंस हो गया, या फिर हो सकता है कि कोई इंसान कैपेबल नहीं हो, वो फाइनेंस में अच्छा उसको नॉलेज नहीं है, आपने उसको फाइनेंस का काम दे रखा, कुछ गलती कर बैठा हो, इनकॉम्पिटेंस है, इनसफिशिएंट ट्रेनिंग, ट्रेनिंग नहीं दिया जा रहा है, तो ये सभी का सभी आपका Operational RISK में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो ये हमने देखा Operational RISK. Operational RISK से पहले हमने देखा INTEREST RATE RISK, जो कि क्लासिफाइड किया गया है GAP RISK में, BASIS RISK में, नेट इंटरेस्ट में, embedded option, yield curve, reinvestment और प्राइस रिस्क में। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट है LEGAL RISK. LEGAL RISK क्या होता है कि मतलब कि कोई इंसान किसी कॉन्ट्रैक्ट के, कोई दो इंसान एक कॉन्ट्रैक्ट में गया है और कायदे से जब देखा गया तो उसमें से एक इंसान के पास में कोई राइट्स ही नहीं है कि वो ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट बना पाए, या उसको कोई ऐसा राइट्स ही नहीं दिया गया। अभी आप सपोज कीजिए कि आपको, आप किसी बैंक में विजिट करते हो और, अ, आप एक काम, आप क्या किए कि नॉर्मली बैंक का अपना अपना वाउचर होता है, आप वाउचर को फिल करते हो पैसा निकालने के लिए, कैश विड्रॉल करने के लिए। आप वहां पर उस बैंक में गए, अपना वाउचर लिया और वाउचर लेकर के आप पियून को दे दिए, पियून आपको उस दिन पैसा ही ला करके नहीं दिया। आप बैंक के ऊपर में क्लेम कर दिए कि भाई हमने तो पैसा के लिए वाउचर दिया था लेकिन कुछ पैसा हमें पे-, पेमेंट मिला नहीं, लेकिन आपने पियून को दिया। एक्चुअली पियून उस चीज के लिए वो उसके पास में कुछ राइट्स ही नहीं है, तो वो उसमें कुछ कर ही नहीं सकता है। तो इ-, इसी तरह का कोई केस, मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट जहां पर दो पार्टीज इन्वॉल्व है, जहां पर एक या दोनों पार्टी के पास में ऐसा कोई राइट्स ही नहीं है उस कॉन्ट्रैक्ट में जाने का, वहां पर यह LEGAL RISK इन्वॉल्व होता है। As per Basel 2 framework, legal risk comes under operational risk parameter, ये भी Operational RISK पैरामीटर के अंदर में आ रहा है, ठीक है। It arises when it transpires that the counterparty, counterparty with whom the transaction has been undertaken, दो पार्टी है जिस, इस दोनों के साथ में इसको पेमेंट चाहिए, इसको पेमेंट करना है, इस दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ।
ये हो गया काउंटर पार्टी, ठीक है। Does not have the legal और regulatory authority to enter into the such transaction. इसके, इस बंदे के पास में कोई अथॉरिटी या कोई लीगल अथॉरिटी है ही नहीं, कोई राइट्स नहीं है कि इसके साथ में ये, ये कॉन्ट्रैक्ट करे, क्योंकि ये ठहरा प्यून, इसको क्या मतलब कि भाई कहाँ से किस अकाउंट से पैसा निकलना है। आप अगर कैशियर को देते हो तो वो भले आपको पेमेंट दे देगा, लेकिन आपने प्यून को दिया। ये ध्यान रखिएगा कि ये LEGAL RISK भी OPERATIONAL RISK के अंदर में ही आता है, ठीक है। तो इसी तरह इसी के लिए इस कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड दिया जाता है, वॉइड करार दिया जाता है, ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होते हैं। तो ये होता है LEGAL RISK, ठीक है। अभी देखिए इन सभी रिस्क जो भी हमने देखा, इन सभी रिस्क से लड़ने के लिए या इसको, अ, बिल्कुल मिनिमाइज करने के लिए हर, अ, जो जिस भी कंट्री का रिजर्व बैंक होता है, चाहे फेडरल रिजर्व हो चाहे आरबीआई, आरबीआई हो, वो सभी कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ऐसा लिमिटेशंस लगाते हैं ताकि इन फ्यूचर रिस्क को कम किया जाए। देखिए रिस्क खत्म करना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, रिस्क खत्म नहीं हो सकता है, अपने इसको कंट्रोल कर सकते हैं, तो कंट्रोल करने के लिए लिमिटेशंस बढ़ाना पड़ता है। तो यहां पर भी लिमिटेशंस कुछ बढ़ा दिया गया है ताकि इन फ्यूचर कभी कुछ ऐसा हो तो वहां पर एक लिमिट रहे कि उससे ज्यादा बैंक को नुकसान ना हो पाए। अगर सब कुछ करने के बावजूद भी लॉस हो गया तो बैंक को उस लेवल के बाद नुकसान नहीं हो पाए, ठीक है। तो ये होता है, ये पहला होता है जैसे ओवरनाइट, ओवरनाइट लिमिट एक ब-, बनाया गया। ये ओवरनाइट लिमिट क्या होता है? Maximum amount of open position a bank can keep overnight when market is in its time, uh, different time zone, ठीक है। मतलब कि जब कभी सपोज कीजिए कि, uh, एसबीआई है, ठीक है, एसबीआई अपना कुछ एक ट्रांजैक्शन कर रहा है, किसी भी पार्टी के साथ में कर रहा है, वो फॉरेक्स में कर रहा है, और फॉरेक्स में करने के बाद में ये क्या होता है कि ये ओवरनाइट होता है कि रात भर, मतलब कि अभी, अ, दिन खत्म हो चुका है और रात भर अगर वो कहीं पर अपना फंड को एलोकेट करके रखा हुआ है, और वो क्या है जहां पर किया हुआ है, मान लीजिए कि बैंक ऑफ अमेरिका के साथ में ही किया हुआ है, और इसका टाइम जोन एसबीआई का अकॉर्डिंग एसबीआई का टाइम जोन खत्म, खत्म हो चुका है, भाई टाइम के हिसाब से ही लोग काम करेगा, और इसका टाइम जोन अपना अलग चल रहा है। तो हर्स्टेट का केस में हमने यही देखा कि हर्स्टेट बैंक जो जर्मन का था वो किस तरह से डिफरेंट टाइम जोन के कारण में अपना ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर पाया। तो यहां पर भी सेम इसी तरह का अगर कोई सिचुएशन अराइज होता है कि जब इसका टाइम जोन बंद हो चुका है, क्लोज हो चुका है, तो ये एक लिमिट तक ही बाहर वाले पार्टी को पेमेंट कर सकता है, उससे ज्यादा नहीं, वो अपने हिसाब से सारा का सारा चीज नहीं लगा सकता है। मतलब यहां पर एक लिमिट फिक्स कर दिया गया, लिमिट फिक्स कर दिया गया अगर वो डिफरेंट टाइम जोन में है, मतलब उसका टाइम जोन क्लोज हो चुका है, जहां पर उसने किया वो डिफरेंट टाइम जोन में है, तो वो ओवरनाइट, ओवरनाइट मतलब रात भर, कि एक दिन जब रात खत्म हो रहा है वो रात भर में वो कितना, कितना मैक्सिमम कितना पैसा वो एलोकेट करके रख सकता है, उसको दे के रख सकता है। ये होता है ओवरनाइट लिमिट दे दिया गया। एक डे लाइट लिमिट होता है। अब डे लाइट लिमिट क्या हो गया? Maximum amount of open position a bank can expose at a time during the day to meet its customer need and for trading operation. यहां पर एक लिमिट फिक्स कर दिया गया कि वो अपने कस्टमर का ट्रेडिंग ऑपरेशंस के लिए मैक्सिमम एक दिन, पूरा दिन भर में जब भी, जब कभी भी वो ट्रेडिंग करेंगे तो मैक्सिमम कितना एक्सपोजर वो कर सकते हैं, कैन एक्सपोज, कितना एक्सपोजर तक एक बैंक ले सकता है, वो उसका एक लिमिट फिक्स कर दिया गया। पहले ऐसा लिमिट नहीं था तो मतलब जितना लॉस हो गया पूरा का पूरा लॉस हो गया, बैंक ठप हो गया। अभी ऐसा सिचुएशन नहीं आना चाहिए, ये होता है डे लाइट। उसके बाद हम लोग देखते हैं गैप लिमिट। गैप लिमिट क्या होता है? Maximum month exposure which a bank can keep. तो यहाँ पर अपने को यह भी देखना है कि भाई अगर कहीं पर कोई एलोकेशंस किया हुआ है, कहीं पे किसी को पेमेंट किया हुआ है, तो मैक्सिमम मंथ जो होता है कि कहीं का एक्सपोज, जो एक्सपोजर उसका हो रहा है पेमेंट का, पैसे का, वो एक बैंक कहाँ तक उसका एक्सपोजर कर सकता है, किस टाइम पीरियड तक, गैप लिमिट इसको बोलते हैं, गैप लिमिट, ठीक है। काउंटर पार्टी लिमिट मतलब अभी किसी, किसी काउंटर पार्टी को, मतलब कोई भी पार्टी है जो रेगुलर बेसिस पे ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, बैंक क्या कर रहा है कि वो उस, उस पार्टी के ऊपर में एक लिमिट फिक्स कर दे रहा है कि इस पार्टी के ऊपर में आप इतना से ज्यादा ट्रांजेक्शन एक दिन में कर नहीं सकते हो। तो maximum amount that bank can expose itself to a particular counter party, मतलब वो बैंक अपने आप का एक लिमिट फिक्स कर दे रहा है कि इस पर्टिकुलर काउंटर पार्टी के साथ में हम लोग इससे ज्यादा एक दिन में ट्रांजेक्शन नहीं करेंगे, ठीक है। तो इन सभी लिमिट्स को क्यों बनाया जा रहा है? ताकि जो रिस्क है, सॉरी, जो रिस्क है उस रिस्क को मिनिमाइज किया जा सके। इसी के लिए सारे के सारे लिमिट्स को बनाया जा रहा है ताकि काउंटर, काउंटर पार्टी रिस्क हो या डीलर, इसी तरह से ये दो और रिस्क, जैसे कंट्री रिस्क है, डीलर लिमिट है, मतलब एक लिमिट सेट कर दिया था डीलर वाइज कि इस डीलर के साथ में जब भी मेरा ये बैंक जब भी उसके साथ में डील करेगा, या मेरा ये कंट्री उसके साथ, कंट्री तो नहीं, मेरा ये बैंक जब भी उसके साथ में डील करेगा तो इस डीलर को हम लोग इतना से ज्यादा पेमेंट नहीं करेंगे, ये एक लिमिट फिक्स कर दिया गया है। तो ये हमने देखा legal risk plus legal risk के बाद में हमने ये देखा कि क्या-क्या लिमिट्स फिक्स किए गए हैं ताकि रिस्क को मिनिमाइज किया जा सके। अब हम लोग आते हैं international transmission and payment system. अभी देखिए ये, अ, स्विफ्ट के बारे में, चिप्स और चैप्स के बारे में हमने हमारे पहले की वीडियो में भी जस्ट एक झलक देखा था। अभी हम लोग उसके बारे में थोड़ा सा और समझते हैं कि एक्चुअली ये क्या होता है। International transmission and payment system, सबसे पहले स्विफ्ट का नाम आता है। स्विफ्ट मतलब बिना स्विफ्ट का कोई फॉरेन ट्रांजेक्शन नहीं हो सकता। आज के दिन में स्विफ्ट मैसेजिंग ही फॉरेन ट्रांजेक्शन का आधार है। तो स्विफ्ट क्या होता है, इसका, इसका फुल फॉर्म पहले एकदम दिमाग में फिट करके रख लीजिए। Society for world wide interbank financial telecommunication, S W I F T, society for world wide interbank financial telecommunication is a non profit cooperative society owned by about 600 banks. Headquarter इसका कहां पे? ब्रुसेल्स में, बेल्जियम में है। ये आप याद रख सकते हो कि जो स्विफ्ट का हेडक्वार्टर सिचुएटेड है बेल्जियम, ब्रुसेल्स, ठीक है। World's biggest network of communication system, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा नेटवर्क है कम्युनिकेशन सिस्टम। आप ध्यान दीजिएगा कि ये कोई पेमेंट सिस्टम नहीं है, ये एक कम्युनिकेशन सिस्टम है, not a payment system, SWIFT, ठीक है। ये था स्विफ्ट। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट हमारा चिप्स। चिप्स क्या होता है? Clearing house interbank payment system, clearing house interbank payment system, CHIPS. ये कहां का है चिप्स? ये जो पेमेंट सिस्टम है ये यूएसए का पेमेंट सिस्टम है। स्विफ्ट के केस में हमने देखा कि वो वर्ल्ड वाइड चलता है, ये जो चिप्स है ये यूएसए का है, ठीक है। फेडरल, फेड वायर, ये, ये नाम से याद आ रहा है फेडरल, फेडरल रिजर्व, तो फेड वायर भी यही है, interbank payment settlement operated by USA, इसका फेडरल रिजर्व बैंक है वो यूएसए, यूएसए का, ये फेड वायर यूज करता है। चिप्स देखा हमने, फेड वायर देखा, प्लस ऊपर में हमने स्विफ्ट देखा, अभी है चैप्स, ये है चिप्स। चिप्स कहां से है? यूएसए से। और चैप्स कहां से? ये यूके से। Clearing house automated payment system in UK, याद रखिएगा। चिप्स यूएसए, चैप्स यूके, ठीक है। नेक्स्ट है टारगेट। टारगेट क्या है? Trans European real time gross settlement express transfer system. हमारे यहां पर जो आरटीजीएस होता है, RTGS real time gross settlement, यही होता है यहां पर। ये जो यूरोपियन यूनियन के लिए चलता है, जो यूरो का पेमेंट सिस्टम है, ठीक है। मतलब trans European real time gross settlement express transfer system is the euro payment system consisting of 15 euro countries. ये यूरोपियन यूनियन जो है, मतलब यूरोपियन कंट्रीज जो है, उसके लिए इसको बनाया गया है, जहां पर यूरो पेमेंट सिस्टम चलता है, टारगेट, ठीक है। और एक और ये है लास्ट, ये है आरटीजीएस प्लस या फिर ईबीए इसको बोलते हैं, ये जर्मनी का है। German clearing system operating as a European oriented real time gross settlement. ये, ये, ये जो टारगेट है ये पूरा, इसमें आप देख सकते हो कि 15 यूरोपियन कंट्रीज है, यूरो कंट्रीज है। और ये जो आरटीजीएस प्लस है या फिर ईबीए है, ये एक्चुअली जर्मनी का है, जर्मन का क्लियरिंग सिस्टम है, clearing system operating as a European oriented real time gross settlement. तो ये हमने देखा international transmission and payment system. SWIFT को हमने देखा, स्विफ्ट को समझा कि उसका हेडक्वार्टर बेल्जियम में है, इसका फुल फॉर्म हमने देखा society for world wide interbank financial telecommunications. ये वर्ल्ड का बिगेस्ट नेटवर्क है for communication system, but it's not a payment system, ध्यान दीजिएगा, SWIFT is not a payment system. CHIPS हमने देखा यूएसए का क्लियरिंग हाउस है, इंटरबैंक पेमेंट सिस्टम। फेडवायर भी देखा जो भी यूएसए का है, जो कि उसका फेडरल रिजर्व का के, के से ऑपरेट किया जाता है। चैप्स हमने देखा जो चिप्स यूएसए का है तो चैप्स यूके का है क्लियरिंग हाउस। टारगेट हमने देखा जो 15 यूरो कंट्रीज है, ये एक्चुअली यूरो पेमेंट सिस्टम के, के लिए चलता है। और आरटीजीएस प्लस या ईबीए हमने देखा कि जर्मनी का क्लियरिंग सिस्टम है। तो ये हमने कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखा। अब हमारा नेक्स्ट है क्विक रिवीजन। एक बार से हम लोग फटाफट एक रिवीजन कर लेते हैं, हमने क्या क्या इस, इस वीडियो में कवर किया है। एक्सचेंज रेट हमने देखा, प्लस एक्सचेंज रेट का जो एक्सपोजर्स होते हैं, ये transaction exposure, translation exposure, operating exposure. इसमें से TRANSLATION EXPOSURE बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी कोई कंपनी या फर्म अपना एसेट्स और लायबिलिटीज को रीवैल्यू करती है, या फिर जब भी कोई कंपनी अपने टोटल रिसीवेबल्स और पेबल्स को होम करेंसी में कन्वर्ट कर देती है, उस समय TRANSLATION EXPOSURE आता है। ये हमने देखा। नेक्स्ट हमने देखा उसके बाद में settlement and, uh, pre settlement risk. Settlement risk और प्री SETTLEMENT RISK दोनों में एक डिफरेंस होता है कि अगर मैच्योरिटी जो हो रहा है, मैच्योरिटी के बाद में अगर वो हो रहा है, जो भी कॉन्ट्रैक्ट है उसका मैच्योरिटी के बाद में हो रहा है तो वो SETTLEMENT RISK होता है। उसके पहले ही अगर कोई रिस्क अराइज हुआ तो वो, वो प्री SETTLEMENT RISK है। इस केस में हमने HERSTATT RISK को भी देखा। ध्यान रखिएगा due to difference in time zone ये HERSTATT RISK arise हुआ था, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा LIQUIDITY RISK है, जो बैंक के पास में सफिशिएंट लिक्विड होना चाहिए, जो एसेट्स और उसके लाइबिलिटीज होते हैं, एसेट्स हो गए उसके लोन वाले पार्ट, लाइबिलिटीज हो गए उनके डिपॉजिट्स वाले पार्ट, तो इन दोनों के बीच में जो भी लिक्विडिटी होना है प्रॉपर टाइम में, हर टाइम में बैंक के पास में वो होना, नहीं तो एक रिस्क अराइज होता है जिसको बोलते हैं LIQUIDITY RISK, ठीक है। यह है LIQUIDITY RISK। उसके बाद है कंट्री रिस्क या सोवरन रिस्क, मतलब कि वो, वो पार्टी जिसको, अ, आप कुछ ऑब्लिगेशंस है, आपको उसको पेमेंट करना है कहीं और से, लेकिन वो एक्चुअली उसको नहीं पता था कि उसके पास में कुछ प्रॉब्लम आने वाला है और वो किसी कारण से वो पेमेंट नहीं कर सकता है। वो कारण कोई कोई जेन्युइन मतलब कि कोई कॉमन सा रीजन नहीं है। इस इस पार्टी के ऊपर में हो सकता है कि वहाँ के रिजर्व बैंक ने कुछ उस पर प्रॉब्लम लगा दिया हो, या हो सकता है वहाँ के कंट्री ने उस पर कुछ कुछ रोक लगा दिया हो, जिसकी वजह से इसको पेमेंट नहीं कर पा रहा है। कुछ भी रीजन हो, पेमेंट तो नहीं कर पा रहा, रिस्क तो अराइज हो गया, इसको बोलते हैं country risk. Interest interest sorry interest rate risk भी हमने देखा। इंटरेस्ट इंटरेस्ट रेट रिस्क के केस में हमने देखा कि जब भी कभी इंटरेस्ट रेट में फ्लक्चुएशंस होता है, टेन परसेंट से अगर ट्वेल्व परसेंट आ गया तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा एक रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है। पता चला ये पार्टी उसको पेमेंट ही नहीं कर पा रहा है बैंक को, तो इसके दौरान जो भी रिस्क इन्वॉल्व होता है उसको बोलते हैं interest interest rate risk. Sorry, थोड़ा जल्दबाजी में ये प्रोनाउंसिएशन सही से नहीं हो पा रहा है। अभी इंटरेस्ट रेट रिस्क जो है उसके अंदर में हमने ये देखा कि क्लासिफिकेशंस क्या क्या है, gap risk, basis risk, net interest position risk, embedded option risk, yield curve risk, reinvestment risk, price risk, ठीक है। उसके बाद हमने देखा Operational risk. Operational risk में कुछ भी ऐसा काम जो कि मैन मेड के थ्रू होता है या कुछ भी मतलब जो बाहरी चीजों से वो अफेक्टेड होता है और वहां पर एक रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है, वो होता है। इंटरनल कंट्रोल नहीं है, कुछ ह्यूमन एरर हो गया, सर्वर डाउन हो गया, इंफॉर्मेशन सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आ गया, या सफिशिएंट आपके पास में स्टाफ नहीं है, या सफिशिएंट स्टाफ के पास में ट्रेनिंग नहीं है, ये सभी का सभी Operational risk का पार्ट है। और बेसल टू और बेसल थ्री ने Operational risk के दौरान में ही एक इसको सामने लेकर के आया था, capital to risk weighted assets ratio. इसको ये एक्चुअली इसका दूसरा नाम कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी है। मतलब बैंक के पास में सफिशिएंट कैपिटल है कि नहीं उस लॉस को, अगर कोई भी लॉस आता है उसके साथ में बियर करने के लिए, ठीक है। Capital by total capital by weighted assets, risk weighted assets ratio, total capital by risk weighted assets, ये होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। ये हमने देखा operational risk. Legal risk, legal risk के केस में हमने देखा कि जब भी कहीं पर दो काउंटर पार्टी इन्वॉल्व है कॉन्ट्रैक्ट में और एक पार्टी के पास में कोई राइट्स ही नहीं है, उसका उसके पास में कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी ही नहीं है इस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने का, तो ये ऑटोमेटिक ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाता है। तो इसी इसी रिस्क को बोलते हैं LEGAL RISK, क्योंकि लीगली इसके पास में कोई कोई पावर नहीं है, कोई राइट नहीं है इसके पास में, ठीक है। ये हमने देखा। उसके बाद हमने देखा कि जो भी जो रिजर्व बैंक होते हैं या दूसरे किसी कंट्री के जो जो हेड होते हैं बैंक, वो एक लिमिट फिक्स कर देते हैं ताकि जो रिस्क है उसको मिनिमाइज किया जा सके। तो वो वो लिमिट किस किस तरह का होता है, ओवरनाइट लिमिट, रात रात भर के लिए अगर कोई लिमिट फिक्स किया जा रहा है, वैसे पार्टी के साथ, वैसे काउंटर पार्टी के साथ में जो दूसरे टाइम जोन में है और अपना टाइम जोन यहाँ पर क्लोज हो चुका है लेकिन उसका ओपन चल रहा है, तो वहाँ पर एक लिमिट फिक्स कर दिया था कितना ज़्यादा आप वहाँ पर अपने ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हो। डे लाइट लिमिट भी उसी तरह से होता है, ये दिन भर के लिए एक फिक्स कर दिया जाता है कि आप वो बैंक पूरा का पूरा इतना ट्रांजेक्शन से ज़्यादा दिन भर में अपना ट्रेडिंग नहीं कर पाएगा। GAP RISK होता है, ये मैक्सिमम मंथ देखा जाता है एक्सपोजर के केस में।
काउंटर पार्टी रिस्क होता है। काउंटर पार्टी रिस्क मतलब कि हर पार्टी को एक सॉरी काउंटर पार्टी लिमिट, कि उस पार्टी को ऊपर में एक लिमिट फिक्स कर दिया जाता है कि इतना से ज़्यादा ये बैंक उस पार्टी के साथ में ट्रांजेक्ट ट्रेडिंग नहीं करेगा एक दिन में। फिर कंट्री रिस्क होता है, डीलर लिमिट होता है। फिर हमने international transmission and payment system देखा, स्विफ्ट चिप्स को देखा यूएसए का, फेड फेड वायर फेडरल ये यूएसए का, चैप्स देखा यूके का, टारगेट देखा ये यूरोजोन का, आरटीजीएस प्लस और ईवीए देखा जो जर्मनी का है। इन सभी पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे से याद रखिए, एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाते हैं। कोई भी दिक्कत होने से आप प्लीज मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे पॉइंट आउट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि उसको फिर से आपको समझाऊंगा, लेकिन कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, डॉट क्लियर होना चाहिए कंसेप्ट, नहीं तो एग्जाम फिर क्रैक नहीं हो पाएगा। ठीक है, अपने घर में रहिए, स्वस्थ रहिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI को सब्सक्राइब कीजिए, अपने कलीग्स को शेयर कीजिए इन वीडियोस के लिंक्स, मेरा चैनल को भी आप शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी कुछ बेनिफिट हो। बहुत सारे हमारे ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कई एक टाइम से ये CAIIB एग्जाम्स के लिए अपीयर हो रहे हैं लेकिन क्रैक नहीं कर पा रहे हैं। आने वाले टाइम में हम लोग जीआईबी भी स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अभी CAIIB का एग्जाम हो सकता है कि नेक्स्ट मंथ में हो, इसी के लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि CAIIB का बहुत सारा पार्ट को हम लोग टाइम से पहले कवर कर लें। अपने घर में रहें, स्वस्थ रहें। Thank you, thank you so much.